हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं ऐसी आइसक्रीम की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे मुंह में डालते ही घुल जाने वाली है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। सो फ्रेंड्स, इस आइसक्रीम में ना ना ही विपिंगक्रिम का ज़रूरत पड़ेंगे और ना ही अमूल फ्रेसक्रिम जो आते हैं उसकी भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इसे कम से कम घर के सामान में ही बना के रेडी कर सकती हैं। तो मैं आज इस आइसक्रीम को आम से बनाऊंगी। तो मैं यहाँ पे दो कच्चे आम ले ली हूँ और अब मैं इस आम के छिलके को हल्के हल्के हाथों से हटा के रेडी कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग तो बहुत सारे वो आइसक्रीम खाते हैं, तो एक बार इस homemade तरीके से kacche aam ki ice cream बना के खा लेंगे तो यकीन मानिए आप इसे बार-बार बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे सारे आम के छिलके को हटा के रेडी कर ली हूँ। तो मैं यहाँ पे ग्रेटर ले ली और हल्के हल्के हाथों से मैं आम को कद्दूकस कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, इसके जो बीज वगैरह हो तो उसे हटा दें, उसे कद्दूकस बिल्कुल भी ना करें। ये देखिए, मैं सारे आम को कद्दूकस करके रेडी कर ली। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसकी जो क्रीम बनाऊंगी उसे पहले रेडी कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे एक गिलास के इतना दूध डाल दी एक कढ़ाई में। तो अभी मैं गैस पे नहीं रखी हूँ कढ़ाई को। तो साथ ही डाल दी मैं इसमें तीन चम्मच के इतना मिल्क पाउडर और दो छोटे चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी कॉर्नफ्लावर। तो फ्रेंड्स, अगर कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप इसमें मैदे का भी यूज़ कर सकती हैं। साथ ही डाल दी मैं इसमें दो बड़ा चम्मच मिल्क वो चीनी। तो फ्रेंड्स, सभी चीज़ों को मैं अब अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, जो मिल्क पाउडर है वो तो पास के ही दुकान में ही मिल जाएंगे। ये देखिए, अब मैं सभी चीज़ों को मिला के गैस ऑन करके कढ़ाई को रख दी और अब मैं इसे लगातार चलाते जाऊंगी। तो फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम को मीडियम में रखें और ये देखिए, दूध जो है वो धीरे-धीरे गाढ़ी होने लगी है। ये देखिए, तो अब मैं इसे ज़्यादा इसे बिल्कुल भी गाढ़ा नहीं करूँगी। ये ठंडे हो जाने के बाद धीरे-धीरे गाढ़ा हो जाएंगे। तो अब मैं कढ़ाई से एक कटोरे में यानी बाउल में इसे सर्व कर दी हूँ। तो मैं यहाँ पे गैस ऑन करके अब कढ़ाई को रख दूँगी। तो मैंने जो आम को कद्दूकस करके रखे थे तो उसे रेडी कर लेती हूँ। तो कढ़ाई गर्म हो गए हैं, तो मैं इसमें डाल दी कद्दूकस की हुई आम को और आम को मैं थोड़ी देर गैस की लो मीडियम फ्लेम पे एक मिनट तक चलाऊंगी। ये देखिए, तो अब मैं इसमें डाल दी मिठास के इतना चीनी। तो फ्रेंड्स, कच्चे आम में थोड़ा सा चीनी को ज़्यादा डालिएगा ताकि थोड़ा ये मीठे लगे, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा खट्टे लगेंगे आइसक्रीम। ये देखिए, चीनी डालने के बाद ना आम में बहुत सारे पानी छोड़ना स्टार्ट हो गए हैं। तो इसे लगातार चलाते जानी है, तो तब तक चलाएं जब तक कि इसकी चाशनी जो है वो गाढ़ी ना हो जाए। तो मैं यहाँ पे एक ड्रॉप के इतना फूड कलर डाल रही हूँ, ग्रीन कलर का।
ताकि देखने में लगे क्या बिल्कुल मार्केट जैसा आइसक्रीम हो। तो अगर आप नहीं डालना चाहती हो तो इसे स्किप भी कर सकती हैं। तो ये देखिए, फूड कलर डालने के बाद इसकी जो खूबसूरती है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई ना। तो ये देखिए, मैं इसे अच्छी तरह से चलाते हुए चाशनी को अच्छा से सुखा ली हूँ। तो अब मैं उसे ठंडे होने के लिए रख दी और जो इधर क्रीम थी ना तो वो भी ठंडे हो गए हैं, जो मैंने homemade वाली क्रीम बनाई थी। तो फ्रेंड्स, मैं उसे पाँच मिनट तक हल्के हल्के हाथों से फेंट ली। तो साथ ही डाल दी मैं इसमें मलाई, जो हम लोगों के घर में दूध के ऊपर मलाई बैठते हैं ना, उसी मलाई को मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने मलाई को तीन चम्मच की इतना ले ली और फिर से मैं इसे मलाई और वो दूध वाली जो क्रीम मैंने बनाई थी उसे तीन मिनट तक फेंटी। और जो आम के मैंने पल्प बना के रेडी करे थे ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा ठंडे हो गए। तो फ्रेंड, जब भी आप इस आइसक्रीम को बनाएं तो आम की पल्प को थोड़े से ठंडे कर लें, नहीं तो आप इस वो दूध वाले क्रीम में डालेंगे तो फट जाएंगे। तो मैं उसे मिलाने के बाद साथ ही डाल दी एक ड्रॉप की इतना फूड कलर। तो अगर आपको डालना हो तो डालें, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए, मैं इसे डालने के बाद मिला ली और अब मैं इसे जमने के लिए डालूंगी। तो मैं यहाँ पे एक बड़ा सा डब्बा ले ली हूँ, तो मैं उसमें सारी आइसक्रीम की बेटर को डाल दी और अब मैं इसे हल्का सा टैप टैप कर लूँगी। और फ्रेंड्स, इसके ढक्कन को मैं ढकने के बाद फ्रिज में सात से आठ घंटे तक मैं इसे सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। अगर आप रात में बना रही हैं तो ओवरनाइट इसे रख दें फ्रीजर में। और ये देखिए फ्रेंड्स, सात से आठ घंटे हो गए हैं और मेरी जो आइसक्रीम है वो बिल्कुल सेट हो गई है। तो अब मैं इसे सर्व करती हूँ। तो मैं यहाँ पे एक प्लेट ले ली हूँ और आइसक्रीम को उसमें सर्व करूँगी। और ये देखिए मेरा टेस्टी यम्मी लाजवाब आइसक्रीम बनके रेडी। तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। Bye bye.